अथ कीलकम विनियोग। ओम अस्य श्रीकीलकमन्त्रस्य शिव ऋषेः अनुष्टुप् छन्दः श्री महासरस्वती देवता श्री जगदम्बा प्रीत्यर्थे सप्तशती पाठांगत्वेन जपे विनियोगः। ओम इस कील मंत्र के शिव ऋषि हैं, अनुष्टुप छंद है, श्री महासरस्वती देवता है, श्री जगदम्बा की प्रसन्नता के लिए सप्तश्लोकी पाठ में इसका विनियोग किया जाता है। ओम नमश्चंडिकायै। ओम चंडिका देवी को नमस्कार है। मार्कंडेय उवाच। ओम विशुद्ध ज्ञानदेहाय त्रिवेदी दिव्यचक्षुषे श्रेयः प्राप्ति निमित्ताय नमः सोमार्धधारिणे। एक मार्कंडेय जी कहते हैं, विशुद्ध ज्ञान ही जिनका शरीर है, तीनों वेद ही जिनके तीन दिव्य नेत्र हैं, जो कल्याण प्राप्ति हेतु हैं तथा अपने मस्तक पर अर्धचंद्र का मुकुट धारण करते हैं, उन भगवान शिव को नमस्कार है। एक सर्वमेतद्विजानीयान् मंत्राणां कीलकम सोपि क्षेमवनोति सततम जाप्य तत्पर। दो मंत्रों का जो अभिकीलक है अर्थात मंत्रों की सिद्धि में विघ्न उपस्थित करने वाले शापरूपी कीलक का जो निवारण करने वाला है, उस सप्तशती स्तोत्र को संपूर्ण रूप से जानना चाहिए और जानकर उसकी उपासना करनी चाहिए। यद्यपि सप्तशती के अतिरिक्त अन्य मंत्रों के जप में भी जो निरंतर लगा रहता है, वह भी कल्याण का भागी होता है। दो सिद्ध्यन्त्युच्चाटनदीनि वस्तूनि सकलान्यपि अतेन स्तुवता देवी स्तोत्रमात्रेण सिद्ध्यति। तीन उसके भी उच्चाटन आदि कर्म सिद्ध होते हैं तथा उसे भी समस्त दुर्लभ वस्तुओं की प्राप्ति हो जाती है। तथापि जो अन्य मंत्रों का जप न करके केवल इस सप्तशती नामक स्तोत्र से ही देवी की स्तुति करते हैं, उन्हें स्तुतिमात्र से ही सच्चिदानंद स्वरूपिणी देवी सिद्ध हो जाती हैं। तीन न मंत्रो नौषधम तत्र न किंचिदपि विद्यते विना जाप्येन सिद्ध्येत सर्वमुच्चाटनादिकम। चार उन्हें अपने कार्य की सिद्धि के लिए मंत्र, औषधि तथा अन्य किसी साधन के उपयोग की आवश्यकता नहीं रहती, बिना जप के ही उनके उच्चाटन आदि समस्त आभिचारिक कर्म सिद्ध हो जाते हैं। चार समग्राण्यपि सिद्ध्यन्ति लोकशंकामिमाहरः कृत्वा निमंत्रयामास सर्वमेवमिदं शुभम। पांच इतना ही नहीं, उनकी संपूर्ण अभीष्ट वस्तुएं भी सिद्ध होती हैं। लोगों के मन में ये शंका थी कि जब केवल सप्तशती की उपासना से अथवा सप्तशती को छोड़कर अन्य मंत्रों की उपासना से भी समान रूप से सब कार्य सिद्ध होते हैं, तब इनमें श्रेष्ठ कौन सा साधन है? लोगों की इस शंका को सामने रखकर भगवान शंकर ने अपने पास आए हुए जिज्ञासुओं को समझाया कि यह सप्तशती नामक संपूर्ण स्तोत्र ही सर्वश्रेष्ठ एवं कल्याणमय है। पांच स्तोत्रम वै चंडिकायस्तु तच गुप्तम चकार सह समाप्तिं च पुण्यस्य तान यथावन निमंत्रणाम। छह तदंतर भगवती चंडिका के सप्तशती नामक स्तोत्र को महादेव जी ने गुप्त कर दिया। सप्तशती के पाठ से जो पुण्य प्राप्त होता है उसकी कभी समाप्ति नहीं होती, किंतु अन्य मंत्रों के जप जन्य पुण्य की समाप्ति हो जाती है। अतः भगवान शिव ने अन्य मंत्रों की अपेक्षा जो सप्तशती की ही श्रेष्ठता का निर्णय किया, उसे यथार्थ ही जानना चाहिए। छह सोपी क्षेमवनोति सर्वमेव न संशयः कृष्णाया वा चतुर्दश्यामष्टम्या वा समाहितः सात ददाति प्रतिगृह्णाति नान्यथेष प्रसीदति। इत्थन रूपेण कीलेन महादेवन कीलितम। आठ अन्य मंत्रों का जप करने वाला पुरुष भी यदि सप्तशती के स्तोत्र और जप का अनुष्ठान कर ले तो वह भी पूर्ण रूप से ही कल्याण का भागी होता है, इनमें तनिक भी संदेह नहीं है। जो साधक कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी अथवा अष्टमी को एकाग्रचित होकर भगवती की सेवा में अपना सर्वस्व समर्पित कर देता है और फिर उसे प्रसाद रूप से ग्रहण करता है, उसी पर भगवती प्रसन्न होती है, अन्यथा उनकी प्रसन्नता नहीं प्राप्त होती। इस प्रकार सिद्धि के प्रतिबंध का रूप कील के द्वारा महादेव जी ने इस स्तोत्र को कीलित कर रखा है। सात आठ यो निष्कीला विधायिना नित्यम जपति संस्फुटम स सिद्धः स गणः सोपि गंधर्वो जायते नर। नौ जो पूर्वोक्त रीति से निष्कीलन करके इस सप्तशती स्तोत्र का प्रतिदिन स्पष्ट उच्चारण पूर्वक पाठ करता है, वो मनुष्य सिद्ध हो जाता है, वही देवी का पार्षद होता है और वही गंधर्व भी होता है। नौ न चैवाप्यतस्य भयं क्वापि न जायते नापमृत्युवश याति मृतो मोक्षमाप्नुयात्। दस सर्वत्र विचरते रहने पर भी इस संसार में उसे कहीं भी भय नहीं होता, वो अपमृत्यु के वश में नहीं पड़ता तथा देह त्यागने के अनंतर मोक्ष प्राप्त कर लेता है। दस ज्ञात्वा प्रारभ्य कुर्वीत न कुर्वाणो विनश्यति ततो ज्ञात्वैव संपन्नमिदं प्रारभ्यते बुधः। ग्यारह अतः कीलन को जानकर उसका परिहार करके ही सप्तशती का पाठ आरंभ करे, जो ऐसा नहीं करता उसका नाश हो जाता है। इसलिए कीलक और निष्कीलन का ज्ञान प्राप्त करने पर ही यह स्तोत्र निर्दोष होता है और विद्वान पुरुष इस निर्दोष स्तोत्र का ही पाठ आरंभ करते हैं। ग्यारह सौभाग्यादि च यत्किंचित् दृश्यते ललनाजने तत्सर्वं तत्प्रसादेन तेन जाप्यमिदं शुभम। बारह स्त्रियों में जो कुछ भी सौभाग्य आदि दृष्टिगोचर होता है वो सब देवी के प्रसाद का ही फल है। अतः इस कल्याणमय स्तोत्र का सदा जप करना चाहिए। बारह शनैस्तु जप्यमाने स्तोत्रे सम्पत्तिरुच्चकैः भवत्येव समग्रापि ततः प्रारभ्यमेव तत्। तेरह इस स्तोत्र का मंद स्वर से पाठ करने पर स्वल्प फल की प्राप्ति होती है और उच्च स्वर से पाठ करने पर पूर्ण फल की सिद्धि होती है। अतः उच्च स्वर से ही इसका पाठ आरंभ करना चाहिए। तेरह ऐश्वर्यम यत् प्रसादेन सौभाग्यारोग्य संपद शत्रुहानि परो मोक्षः स्तूयते साना की जनया। चौदह इति देव्या कीलकस्तोत्रम संपूर्णम। जिनके प्रसाद से ऐश्वर्य, सौभाग्य, आरोग्य, सम्पत्ति, शत्रुनाश तथा परम मोक्ष की भी सिद्धि होती है, उन कल्याणमयी जगदम्बा की स्तुति मनुष्य क्यों नहीं करते। चौदह इसके अनन्तर रात्रिसूक्त का पाठ करना उचित है। पाठ के आरंभ में रात्रिसूक्त और अंत में देवीसूक्त के पाठ की विधि है। रात्रि सूक्त के बाद विनियोग, न्यास और ध्यानपूर्वक नवार्ण मंत्र का जप करके सप्तशती का पाठ आरंभ करना चाहिए। पाठ के अंत में पुनः विधिपूर्वक नवार्ण मंत्र का जप करके देवीसूक्त का तथा तीनों रहस्यों का पाठ करना उचित है। चिदम्बरसन्हिता में कहा गया है, मध्ये नवार्णपुटितं कृत्वा स्तोत्रं सदाभ्यसेत्, अर्थात सप्तशती का पाठ बीच में हो और आदि अंत में नवार्ण जप से उसे सम्पुटित कर दिया जाए। डामरतंत्र में ये बात अधिक स्पष्ट कर दी गई है। शतमादौ शत चांते जपेमंत्रं नवार्णकम् चण्डीं सप्तशती मध्ये सम्पुटोऽयमुदाहृत, अर्थात आदि और अंत में सौ सौ बार नवार्ण मंत्र का जप करे और मध्य में सप्तशती दुर्गा का पाठ करे, ये संपुट कहा गया है। अतः पहले रात्रिसूक्त, फिर नवार्ण जप, फिर न्यासपूर्वक सप्तशती पाठ, फिर विधिवत नवार्ण जप, फिर क्रमश देवीसूक्त एवं रहस्यत्र का पाठ, यही क्रम ठीक है।